हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज की रेसिपी है, बताइए क्या, kele ka kofta. तो केले के जो कोफ्ते हैं, कच्चे केले के कोफ्ते हैं, ये ये बनाना बहुत ही आसान है। आप अभी अगर कोई पार्टी वगैरह हो रही है या बच्चों के साथ एंजॉय करना है, लंच में बनाना है या डिनर में बनाना है, आप कभी भी बना करके खा सकते हैं। इसको चावल के साथ खाएं, फ्राइड राइस के साथ खाएं, रोटी पराठा या नान के साथ खाएं, पर kele ka kofta बहुत ही स्वादिष्ट सी एक रेसिपी है। ज़रूर इसको बनाएं। इसकी सब्जी बनाने में थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा, पाँच से सात मिनट, लेकिन बनके जब तैयार होगी तो यकीन मानिए बहुत ही अच्छी लगेगी। तो अगर नए आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा। पुराने हैं तो कमेंट कर दीजिएगा कि कैसी बनी है रेसिपी, और शेयर करना मत भूलिएगा सब लोग। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ कच्चा केला। कच्चे केले को मैंने आ, कम आंच पे एक सीटी लगाया है कुकर में। चार केले हैं, कच्चे केले हैं, ये मोटे वाले केले हैं जो थोड़े सब्जी वाले आते हैं वो केला है। तो चलिए इसको मैंने उबाल लिया और उबालने के बाद हम कुछ प्याज और लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इसको हम महीन महीन चॉप करेंगे, काटेंगे इसको, जिसको हम देखिए कुछ इस तरीके से काट लेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को हमने पीस लिया है, थोड़ा खुरदरा जैसे चॉपर में करते हैं ना उस टाइप से कर लिया है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कच्चे केले एक दूसरे बर्तन में। और ये केले जब उबलते हैं ना तो इसको ज़्यादा मत उबालिएगा, क्योंकि ज़्यादा उबलने के बाद केले के अंदर पानी चला जाएगा और फिर वो रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसको उबालने का एक तरीका होता है कि इसको हल्का तेज़ करके सीटी लगा दें एक बार, और बस थोड़ी देर इसको छोड़ के उसके बाद बंद कर दें को आँच को, और उसके बाद उतार लें। यहाँ पर मैं केले को मैश कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं, मैं यहाँ पे मैशर से कर रही हूँ। और उसके बाद इसको थोड़ा महीन ही मैश करना है, हमें एकदम मिलाना है अच्छे से, जिससे कि इसमें कोई भी जो छोटा मोटा टुकड़ा तो रह जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटे टुकड़े नहीं चाहिए इसके अंदर। थोड़ा महीन ही हमें इसको दबा दबा के इस तरीके से कुछ पेस्ट बनाना है, जैसे हम आलू का पेस्ट बनाते हैं। आप चाहें तो इसके अंदर एक दो आलू भी डाल सकते हैं। मैं सिर्फ कच्चे केले की बना रही हूँ, तो आप चाहें तो एक कच्चा आलू भी आप डाल सकते हैं, उबाल के रख सकते हैं इसके अंदर। तो हमारा केला जो है सो इसको हमने मैश कर दिया है बिल्कुल। और इसके अंदर अब हम डालेंगे जो हमने अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया था वो, उसमें से सिर्फ एक चम्मच डालूंगी अभी, बाकी बचा के रख लूँगी। और जो प्याज हमने काटे थे वो, तो प्याज सारा ही डाल दिया मैंने, और बाकी अदरक लहसुन का पेस्ट हमने आधा चम्मच डाला, एक चम्मच डाला सॉरी। और साथ में कुछ फ्रेश हरे धनिया, काला नमक, आप चाहें तो सफ़ेद नमक भी यूज़ कर सकते हैं, और काली मिर्च का पाउडर, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं, अगर इसके अंदर आप नहीं डालेंगे तो आपका जो कोफ्ता है वो अच्छा नहीं बनेगा। तो टेस्टी कोफ्ता बनाने के लिए सारी चीज़ें इसके अंदर डालनी बहुत ज़रूरी है। तो इसके अंदर मॉइस्चर बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें डालनी पड़ती है। यहाँ मैंगो, ड्राई मैंगो पाउडर डाला मैंने, लाल मिर्च का पाउडर, और ये सब अपनी सब्जी के अनुसार आप जितना खाते हैं उसी हिसाब से डालिएगा। और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, कोई भी तेल डालिए, चाहे सरसों तेल या कोई और तेल हो आपके पास तो वो तेल भी डाल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर मॉइस्चर बनाना बहुत ज़रूरी है। सॉफ्ट होना चाहिए, नहीं तो ज़्यादा कड़क हो जाएगा तो फिर बाद में वो इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो चलिए इन सबको हम एक साथ मिला लेते हैं। और मिलाने के लिए अभी तो मैं चम्मच से यूज़ कर रही हूँ, मतलब चम्मच से थोड़ा एक एक सार कर लेते हैं, एक जैसा हो जैसा हो जाएगा। उसके बाद फिर हम हाथ से इसको मिलाएंगे, क्योंकि हाथ से मिलाने से अच्छे से मिल जाता है ये। और कोई भी पेस्ट जब बनाएं तो उसमें ज़रूर हाथ से मिलाएं उसको। यहाँ पर मैं चावल का आटा डाल रही हूँ एक कटोरी। और चावल के आटे से क्या होगा कि बंधेगा ये केला जो है वो थोड़ा बंधेगा और इसके खूब अच्छे से इसको हम मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिलाना होना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं मिलाएंगे तो आटा कहीं कहीं रह जाएगा और फिर वो स्वाद में आकर के ख़राब कर देगा। अगर आप चाहते हैं कि हम इसमें नहीं डालें चावल का आटा तो आप बेसन भी डाल सकते हैं। तो बेसन से थोड़ा सॉफ्ट बनेगा और चावल के आटे से थोड़ा सा कुरकुरा बनेगा। तो यही फ़र्क होता है चावल के आटे से और बेसन से, क्योंकि चावल के आटे के डालने से उसमें थोड़ा सा कुरकुरापन किसी भी पकौड़े वगैरह में जब हम डालते हैं तो वो ऐसा हो जाता है। इसको खूब अच्छा हमने अच्छे से इसको गूँथ लिया बिल्कुल आटे की तरह और इसका एक डो तैयार कर लिया और बस ये हमारा डो तैयार हो गया। अब आगे करेंगे, इसमें हाथ पर हल्का सा तेल लगा लेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ के देंगे और उसके बाद फिर हम इसके बॉल्स बनाना शुरू करेंगे। तो बॉल्स बनाने के लिए हाथ में थोड़ा सा तेल ले लीजिए और कुछ इस तरीके से चाहे तो आप इसको मुठरी की तरह बना सकते हैं। तो हम लोग तो मुठरी ही बोलते हैं, और बाकी जैसे इस तरह से गोल लड्डू की तरह बना लें या फिर मुठरी की तरह बना लें, दोनों में ही स्वाद बराबर आएगा, इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप एकदम गोल शेप में चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से बनाइए, हथेली पर थोड़ा सा तेल लगा के, और ये फटाफट बन जाता है। कोई इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता बनाने में, क्योंकि ये बिल्कुल ही तैयार थी रेसिपी। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए हमारे बॉल्स तैयार हो गए केले के। और अब आगे कुछ मसाले हमें बनाने हैं। तो यहाँ पर दो प्याज ले रही हूँ मैं, आ, मतलब ये बड़ा प्याज है तो थोड़ा एक का आधा कर दिया है, और साथ में दो टमाटर, इन सबको हम पीस लेंगे। तो देखिए टमाटर और प्याज हमारा तैयार है पीस के। और अब इसको हम चलिए बनाते हैं कोफ्ते को। कोफ्ता बनाने के लिए पहले हमें मसाले चाहिए, बाद में भी आप डाल सकते हैं, लेकिन आप पहले ही बना के रख लें, उससे स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो धनिया पाउडर दो चम्मच, मैं सिर्फ चम्मच से बताती हूँ, अगर आप लोगों को ग्राम वगैरह में चाहिए तो आप वो अंदाज़ा लगा लीजिएगा जो कितना ग्राम चाहिए होता है एक चम्मच में। एक चम्मच हल्दी, यहाँ पर रोस्टेड जीरा पाउडर एक चम्मच, हमने यहाँ पे जायफल पाउडर डाल, डाला है, साथ में हमने डाला सब्जी मसाला एक चम्मच और एक चम्मच गरम मसाला, और एक चम्मच हमने डाला भर के कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर जाएंगी। साथ में हम डालेंगे नमक और एक चम्मच बेसन। तो एक चम्मच बेसन हमने इसलिए डाला कि थोड़ा उसका जो ग्रेवी है वो थोड़ा अच्छा बने, गाढ़ा बने, इसलिए। इसमें हमने डाला एक चम्मच तेल और इसे पानी के साथ घोल के रख लिया। अब इसको पहले ही इस तरीके से अगर आप मसाला बना के तैयार रखेंगे तो यकीन मानिए आपकी सब्ज़ी इतनी स्वादिष्ट बनेगी, चाहे आप कोई भी सब्ज़ी बनाए। तो ये एक सीक्रेट चीज़ है कि आप इस तरीके से बना लिए। और जो हमने अदरक लहसुन का पेस्ट बचा के रखा था वो आधा चम्मच इसके अंदर डाल दिया और इसको अब हम थोड़ा सा घोल के साइड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल गरम करके रखा हुआ है, कुकिंग ऑयल है, ये सरसों का तेल नहीं है। और इसमें धीरे धीरे करके जो भी हमने बॉल्स बनाए हैं उसको हम डाल देंगे। तो जितने बॉल्स आ सकते हैं, मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है, लेकिन इसको हमें फ्राई करना है और अच्छे से फ्राई करना है। तो आंच को थोड़ा मीडियम ही रखें, जिससे कि आपके बॉल्स जो हैं एकदम कुरकुरे और सुंदर से दिखेंगे और स्वाद में एकदम लजीज होंगे। आपको याद आ जाएगी कि उस शादी में जो आप कोफ्ते खाते हैं ना, बिल्कुल उसकी ही याद आ जाएगी। आप प्लीज़ इसी तरीके से बनाइएगा। वीडियो अगर पूरा देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर दबा लीजिए। तो चलिए अब इसको हम बॉल्स को एक बार पलट देते हैं और हमें मीडियम आंच पे ही इसको बनाना है। थोड़ा सा तीन से चार मिनट का टाइम आपका लग सकता है इसके अंदर, क्योंकि बॉल्स को कुरकुरे होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो धीरे धीरे करके इसे पकाना है, क्योंकि अंदर भी इसको पकना ज़रूरी है। अगर सिर्फ बाहरी तौर पे पकेगा तो ये फिर अंदर कच्चा रह जाएगा। तो देखिए ये इतने कुरकुरे हो जाते हैं ना कि बिल्कुल ही हल्के हो जाते हैं। जब आप इसको फ्राई करेंगे ना, कुछ इस तरीके का रंग आना चाहिए। और कैमरे में इतना सुंदर रंग नहीं दिख रहा है, लेकिन जब मैं बना रही हूँ तो एक बहुत ही खूबसूरत कलर आ चुका है इसके अंदर, बिल्कुल ही गोल्डन ब्राउन हो गया है। और इसको हल्का हल्का यदि आपको लगे कि एक साइड नहीं हुआ है तो दूसरी साइड पलट के और फिर इसको चारों तरफ से बराबर पका लीजिए, क्योंकि बॉल्स पे ही सारा कुछ निर्भर है। जो कोफ्ते के जो बॉल है वो उसी पे सारा स्वाद निर्भर करता है। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं।
और जो तेल बचा है उसमें जो हल्के से प्याज और थोड़ी बहुत जो धनिया के पार्ट चले गए हैं तो उसका कुछ नहीं करेंगे, उसको ऐसे ही रहने देंगे। और साथ में इसमें डाल देंगे हम साबुत जीरा। और साबुत जीरा के बाद इसके अंदर डालेंगे हम मेथी। थोड़ा सा मेथी भी ज़रूर इसमें डालना। तेज़ पत्ता जो बे लीव्स भी बोलते हैं उसको, और लाल मिर्च, एक सूखी लाल मिर्च, और ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे इसके अंदर। और बस इसको थोड़ा कड़कने देंगे, इसका पकना बहुत ज़रूरी है। जीरा तो फिर भी ठीक है, पर मेथी का अगर कच्चा रह जाएगा तो आपके मुंह में आके आपको एक कड़वापन दे सकता है। तो यहाँ पर जो हमने प्याज को पीसे थे वो सब प्याज इसके अंदर डालेंगे। हमने डेढ़ प्याज को पीसा था, बस इसको हमें इसके अंदर डाल देना है और इसके बाद इसको फ्राई करना है। तो हमारे ये जो प्याज हमने डाले हैं इसका कच्चापन बिल्कुल ही दूर कर दीजिएगा, नहीं तो ये कच्चा रहेगा तो फिर आपको उतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो देखिए कुछ इस तरीके से इसका रंग अब धीरे धीरे आने लगा है और तकरीबन पक चुका है। और उसके बाद इसको देख लीजिए कि जला नहीं है, मतलब वो जो आपको काला काला दिख रहा है वो पहले से जो धनिया और बाकी चीज़ें थी वही दिख रहा है वो। बाकी प्याज अपना रंग धीरे धीरे ले रहा है। अब जब ये कुछ इस तरीके का दिखेगा, जैसे देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया, बस इतना ही हमें इसको पकाना है, फ्राई करना है। अब इसके अंदर जो हमने मसाले तैयार किए थे वो मसाले इसके अंदर डाल देने हैं। तो बस इस मसाले के डालने के बाद अब इसे हमें अच्छे से भूनना है और इसको अच्छे से हमें चलाते रहना है, क्योंकि मसाला का वैसे तो वो अपना ग्रेप लो ले चुका है, ग्रेप कर मतलब बंध चुका है, लेकिन उसे हमें भूनना भी है, खूब अच्छे से भूनना है। मसाला आपका खुशबू आने लग जाएगा तब तक हमें भूनते रहना है। और ये मसाला पकने के बाद कुछ अलग ही कलर इसका आ जाता है। तो जब आप ऐसे कुछ इस तरीके के कोफ्ते या कड़ी वाली चीज़ें बनाएं तो मसाले को ज़रूर अच्छे से भूनें। और देखिए ये इतने अच्छे से भुन चुका है कि तुरंत इसमें कलर आ गया। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, और कसूरी मेथी डालने के बाद इसको फिर थोड़ा सा हम चलाएंगे और डालेंगे इसके अंदर हींग। और हींग के साथ कुछ हमने डाले इसमें जो चिली फ्लेक्स के जो चिली फ्लेक्स होते हैं वो मैंने हींग और चिली फ्लेक्स दोनों साथ में डाल दिया। उससे ना स्वाद बहुत अच्छा आता है, आप कभी डाल के देखना, बहुत अच्छा स्वाद आता है। हींग मैंने बाद में डाला क्योंकि हींग को बाद में डालने से बहुत अच्छा स्वाद आता है। अब जो टमाटर हमने पीसे थे वो डाल देना है, क्योंकि प्याज अब अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसके अंदर हमें टमाटर डालना है। टमाटर का पेस्ट जो हमने तैयार किया था वो, और इसको फिर से थोड़ी देर के लिए चलाना है, मतलब मसाले को अच्छे से पकाते रहना है चला चला के। और देखिए कुछ इस तरीके से ही आ जाएगा। तेल अपने आप कढ़ाई को छोड़ने लगता है। ऊपर से बिल्कुल ही ऐसे लगेगा जैसे आपको एक रोगन जैसे हमने डालते हैं ना, तो कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देने लगता है। तो इसमें मैं रोगन तो नहीं डालूंगी, लेकिन ये तेल ही अपना रोगन बन चुका है और कुछ इस तरीके से फैला के उसको खूब अच्छे से भूनते रहना है। तो देखिए अब मसाला हमारा थोड़ा सा पक गया है। इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रेश हरा धनिया। और धनिया यहाँ पे मैं इसलिए पहले ही डाल दिया क्योंकि धनिया का भी स्वाद अपना कुछ होता है, तो बाद में भी आप डाल सकते हैं, अभी भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इसे फिर से थोड़ी देर चलाते रहना है। मसाला को पकने में काफ़ी टाइम लगता है। आपको पता है कि मसाला जब तक अच्छे से भुनेगा नहीं तो सब्ज़ी अच्छे से नहीं बन पाएगी। तो चलिए इसको भूनते रहना है अभी हमें थोड़ी देर तक। और जब ये पक जाएगा ना तो अपने आप ही इसका एक अलग टेक्स टेक्सचर जो है सो दिखने लगता है। तो देखिए कुछ इस तरीके से दिखने लगा। मैंने इसमें कोई भी दही नहीं डाली, क्रीम नहीं डाला, कुछ नहीं डाला है अभी। और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर नमक थोड़ा सा, जैसे पहले थोड़ा डाला फिर बाद में भी थोड़ा डालना ज़रूरी होता है क्योंकि एक बार मैंने सिर्फ एक ही चम्मच डाला था, बाद में फिर डाला। तो आप भी ऐसे बारी बारी से नमक डाल सकते हैं या फिर आप एक ही बार में जो स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अब हमारा मसाला बिल्कुल भून चुका है। अब इसके अंदर हमें डालना है पानी। मैं यहाँ पर एक गिलास पानी डाल रही हूँ, एक या डेढ़ गिलास आपको मर्जी है। अगर इतने बॉल चार केले के जो कोफ्ते बनाएंगे तो उसमें इतना पानी ठीक है। अगर आपको ज़्यादा पतला ग्रेवी चाहिए तो और पानी डाल सकते हैं। तो हमारी ग्रेवी अब बिल्कुल ही उबल रही है और देखिए कुछ इस तरीके का रंग हो गया और ये बिल्कुल ही पक चुकी है। बहुत अच्छा लग रहा है देखने में भी। और अब इसके अंदर हम डाल देंगे कोफ्ते। तो कोफ्ते जो हमने बनाए थे, मतलब बॉल्स जो बनाए थे, वो बिल्कुल ही मसाला जब बिल्कुल हमारा पक जाए तभी डालिए, नहीं तो पहले डालेंगे तो आपका बॉल जो है वो घुल जाएगा और फिर वो ख़राब हो जाएगा, टूट जाएगा वो। बस उसको डालने के बाद आंच बंद कर दें और ढक्कन से ढक के कम से कम दस मिनट के लिए छोड़ दें। तो दस मिनट छोड़ने के बाद वो सब्जी अपना रंग ले लेता है और उसके जो कोफ्ते हैं उसके अंदर भी इसका टेस्ट रस का चला जाता है। तो ग्रेवी जो है उसके अंदर एकदम घुल गया है। अब चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए यहाँ पे मैं एक प्लेट में इसको सर्व कर रही हूँ और इसे आप खाइए किसी भी चीज़ के साथ, बहुत अच्छा लगेगा। और दोस्तों वीडियोस को अगर आप देखते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा। और यदि आप देखते हैं तो कमेंट तो ज़रूर कीजिए, कमेंट बहुत कम आप लोग करते हैं।
अब इसके ऊपर से हमने ग्रेवी को डाल दिया। कुछ इस तरीके से सर्व करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है देखने में। दोस्तों के साथ या किसी फैमिली के साथ बैठ के ऐसे खाएं, एक एक बॉल्स उठाएं और ये बहुत अच्छा लगेगा आपको खाने में। और न्यू जो सीखते हैं किचन का जो खाना बनाना सीखते हैं तो उनके लिए यही टिप्स है कि आप पूरा वीडियो देखिए तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए इसको खा के दिखाते हैं कैसा बना है। बहुत ही यमी बना है। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए शुभ रात्रि।